है गाइस वेलकम टू क्यूब खोबे और आज आप सबको में एक न्यू ट्रिक बताने जा रहे हूं और वो न्यू ट्रिक है कि हम लोग फासली जमीन पर कैसे लेंड कर सकते हैं जो हमारी उद्यू प्लेइर से वो अपने कि अत्र वह अपने लूगेशन को कर ले थे हैं, अब स्पीड है तो थीर एठ्टी जाती है और गठ्टी ही जाती है गरते गरते उनकी स्पीड बिल्कुल 90 किलोमेटर पर आवर पर हो जाती है और उससे क्या होता है कि वो लोग जैसे ही उतरते हैं तो एनिमीज उन्हें ट्रैक कर लेते हैं और उन पर शूटिंग चालो कर देते हैं उससे क्या होगा कि वो लोग एक तो मरते ही हैं उपर से उनकी जो पेरिशूट लेंडिंग है वो भी गलत हो जाती है और ये पेरिशूट लेंडिंग उनके लिए तो बेनिफेशल होती ही नहीं है बट उससे उनका नुकसान जरूर हो जाता है अब मैं आप सबको दूसरी ट्रिक बताने जा रही हूँ वो है कि जो हमारे प्रो प्लियर्स हैं वो अपने लोकेशन को ट्रैक करके रख लेते हैं और जैसे ही वो अपनी लोकेशन पर पहुचते हैं और उन लोकेशन पर उनकी जब 752 तो 800 मीटर की जब दूरी रहे जाती हैं तब ही वो जम करते हैं जम करते ही वो अपनी करेक्टर के जो हेड है उसे जमीन की और कर देते हैं जमीन की और करते ही वो अपनी जॉइस्टिक को लेफ्ट और की तरफ ले जाते हैं 45 डिग्री पर और लेफ्ट की ओर 45 डिग्री पर ले जाते ही उनकी स्पीड बढ़ती ही जाती है और बढ़ती ही जाती है और बढ़ते बढ़ते वो 234 किलोमेटर पर आवर की स्पीड से तेजी से नीचे उतर जाते हैं और तेसी से नीचे उतरते ही वो एनिमीस को ट्रेक पर पाते हैं और एनिमीस को ट्रेक करते ही उन पर गोलिया चलाने लग जाते हैं और वो गोलिया उन्हें इतनी परती हैं इतनी परती है कि उनकी जान ले लेते हैं अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें कमेंट करें और सब्सक्राइब करें और प्रीवेस वीडियो देखने के लिए क्लिक करें